Hello everyone, welcome to PrepApp. आज का वीडियो हम लेकर आए हैं आईबीपीएस का जो रिसेंटली नोटिफिकेशन आया है regarding the regional rural banks की जो नोटिफिकेशन आया है फॉर आपके क्लर्क के लिए यानी ऑफिस असिस्टेंट के लिए और ऑफिसर्स स्केल वन, टू एंड थ्री के लिए नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। ऑल इंडिया की जितनी भी आरआरबीज हैं सब में वैकेंसी है, टेन थाउजेंड प्लस वैकेंसीज हैं, मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस नोटिफिकेशन का जो, अ, PDF है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। आइए अब देख लेते हैं इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इन सब के बारे में। नोटिफिकेशन एग्जाम्स की वैकेंसी बहुत सारी हैं, सारे कंट्री से आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और एप्लीकेशन की लास्ट डेट अट्ठाईस जून है, तो आज ही अपना एप्लीकेशन जो है आप अपना फॉर्म फिल करिएगा। ओके, आईबीपीएस का लिंक जो है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगी। सबसे पहले कि आपका जो इसमें पार्टिसिपेटिंग आरआरबी कौन सी है, तो आपकी सारी आरआरबीज हैं इसके अंदर, सारे स्टेट्स की इसके अंदर इंक्लूडेड है। अब देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। वैसे तो अगर हम बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें तो उसमें आ जाता है एक तो आपकी एज, तो एज अगर देखी जाए तो स्केल थर्ड एंड स्केल टू की बात की जाए तो स्केल थर्ड जो कि आपके सीनियर मैनेजर की है, वहां के लिए आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे रखा है इक्कीस साल से चालीस साल। फिर जो आपके स्केल टू आ जाता है मैनेजर के लिए, उसके लिए एज लिमिट दे रखी है आपकी इक्कीस साल से बत्तीस साल। फिर आपका जो ऑफिसर स्केल असिस्टेंट मैनेजर जो है वहां पर अट्ठारह से तीस साल है और जो मल्टीपर्पज स्टाफ है यानी कि आपके क्लर्क की पोजीशन के लिए दे रखा है अट्ठारह से अट्ठाईस साल के लिए। आपको एज रिलैक्सेशन में मिल सकता है अगर आप शेड्यूल कास्ट में हैं या फिर आप ओबीसी से हैं। उसके अलावा अगर आपको कोई डिसेबिलिटी है तो आपको दस साल तक का रिलैक्सेशन मिल सकता है। ये भी आप एक बार चेक कर लीजिएगा। फिर आ जाते हैं हम अदर थिंग्स के ऊपर, जैसे कि अब इसमें आपको आगे देखना है कि क्या इसमें आपकी क्वालिफिकेशन चाहिए कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो क्लर्क के लिए आपको कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। अगर आप सिंपली ग्रेजुएट हैं और आप जिस आरआरबी से बिलोंग कर रहे हैं वहाँ की अगर आपको लोकल लैंग्वेज आती है और आपको कंप्यूटर का डिजायरेबल नॉलेज है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। फिर आ जाता है आपका स्केल वन जबकि है आपका असिस्टेंट मैनेजर के लिए, उसके लिए भी सिर्फ आपको बैचलर्स डिग्री चाहिए या फिर अगर आपके पास कोई और डिग्री है जैसे कि आपके पास एग्रीकल्चर की डिग्री है, हॉर्टिकल्चर, इन डिग्रीज, ये सारी डिग्रीज भी यहाँ पर वैलिड है। इसके लिए भी आपको कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। फिर आता है आपका स्केल टू मैनेजर, उसके लिए आपको बैचलर्स डिग्री चाहिए कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, साथ ही में ऐसे लोगों को प्रेफरेंस दी जाएगी जिनको बैंकिंग, फाइनेंस इन सब के अंदर थोड़ा एक्सपीरियंस हो, जिनको टू इयर्स का बैंकिंग या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर एज अ ऑफिसर भी वर्क कर चुके हो। साथ में स्पेशलिस्ट ऑफिसर पे आ जाते हैं तो स्पेशलिस्ट ऑफिसर में टू थ्री वैकेंसी चाहिए। एक तो है आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर की, जिसमें अगर आपने बीई कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स में, कम्युनिकेशन में या IT में फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और आपको वन ईयर का रेलेवेंट फील्ड में आइडिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। फिर हो जाता है आपका चार्टेड अकाउंटेंट के लिए, तो उसमें अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट है आईसीआई से मेंबरशिप है, साथ ही में आपने वन ईयर कंप्लीट कर रखा है as a chartered accountant then फिर आता है आपका लॉ ऑफिसर, यानी कि आपने एलएलबी कर रखी होनी चाहिए विथ 50% मार्क्स और आपको टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए लॉ वर्क का। फिर है आपका ट्रेजरी मैनेजर का, यानी कि आप चार्टेड अकाउंटेंट या फिर एमबीए होने चाहिए with one year of experience. Marketing and agriculture officer के लिए भी रेलेवेंट थिंग्स ही है। देन आपका सीनियर मैनेजर का आ जाता है, उसके लिए आपको मिनिमम फाइव ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए किसी भी बैंक के अंदर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर। साथ में आप बैचलर्स, उसमें प्रेफरेंस दी जाएगी ऐसे लोगों को जिनको एक्सपीरियंस है बैंकिंग, फाइनेंस, मार्केटिंग जैसे सब्जेक्ट्स के अंदर। अब देख लेते हैं हम आगे कि क्या Exam Pattern रहने वाला है, क्या फीस स्ट्रक्चर है। तो अगर हम एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो स्केल वन, टू एंड थ्री और आपके क्लर्क के लिए जो S C, S T, P W D candidates हैं उनके लिए तो 175 है और जो आपके अदर हैं यानी कि आपके जितने भी जनरल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 850 आपका है। और इसके अंदर जो बैंकिंग चार्जेस हैं वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, वो अलग से कैंडिडेट्स को बोन करेंगे, जो भी बैंकिंग की प्रोसेसिंग फीस लगती है वो। अब एग्जाम्स की बात की जाए तो एग्जाम टू फेज के अंदर कंडक्ट कराया जाएगा, प्री एंड मेंस। प्री का पेपर बहुत ही सिंपल है, रीजनिंग एंड मैथ्स आएगा, सिंपल आपका 40-40 क्वेश्चंस आएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 40 होंगे। टाइम दिया जाएगा आपको 45 मिनट का। Pre and officer scale one दोनों के लिए सेम पेपर कंडक्ट किया जाएगा। फिर आ जाता है यानी कि कंबाइंड पेपर कंडक्ट किया जाएगा। फिर आ जाता है आपका मेंस, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, उसमें भी आपका दोनों का कंबाइंड पेपर ही होगा, जिसके अंदर होगा आपका reasoning, computer, general awareness, English और हिंदी एंड आपका मैथ्स, पांच सब्जेक्ट्स हैं ये। अब इसमें जो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज है, इसमें से जो स्टूडेंट्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, वो अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपका मैक्सिमम 200 मार्क्स का पेपर होने वाला है और इसके लिए आपको कंपोजिट टाइम दिया जाएगा दो घंटे का। अब देखते हैं आगे कि आप जो इनकी कट ऑफ्स और पीटी का क्या होगा। एक प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग जो आरआरबी कंडक्ट कराती हैं हर साल, वो इस साल due to Covid nineteen pandemic की वजह से कंडक्ट नहीं हो पाएगी। बट जो कि प्री जो स्टूडेंट्स है जो कि प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कर सकते हैं। माइट भी इसमें अभी कुछ गारंटी नहीं दी गई है कि कंडक्ट होगा या नहीं, बट हो सकता है कि कंडक्ट कराया जा सके पैंडेमिक को देखते हुए। अब आते हैं हम नेक्स्ट थिंग की तरफ कि क्या टेंटेटिव डेट्स होने वाली हैं, किस दिन एग्जाम्स हो सकते हैं, ये देख लेते हैं। सबसे पहले आ जाता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का, तो वो आप 8 जून से लेकर 28 जून तक भर सकते हैं। आज 16 जून हो चुकी है, तो आप जल्दी से एग्जाम फॉर्म फिल कर दीजिए। देन पेमेंट का भी सेम डेट है। आप उसके अलावा जो आपका प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग और ये है, ये आपका डिपेंड करता है। फिर आ जाता है आपका प्री एग्जाम्स, तो प्री एग्जाम्स आपके अगस्त में होने के चांसेस है, प्री या फिर सितंबर में। उसके बाद मेंस एग्जाम जो है वो आपके सितंबर या अक्टूबर में कंडक्ट किए जाएंगे और आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो जो है वो आपको नवंबर तक मिल जाएगा। ओके, इसके साथ ही कि आपके जो आगे मतलब जो आपका टोटल मार्क्स होंगे उसके अंदर आपके सिर्फ मेंस के मार्क्स को कंसिडर किया जाएगा, प्री के मार्क्स को ऐड नहीं किया जाएगा। इस नोटिफिकेशन का PDF मैं आप नीचे दे दूंगी, वहां पर आप आपके स्टेट के हिसाब से वैकेंसीज देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसीज किस स्टेट के लिए है। डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे वैकेंसीज निकली है ऑफिसर 1, 2 एंड 3 स्केल के लिए प्लस जो क्लर्क के लिए निकली है उसमें आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो please hit the like button, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि सबसे पहले कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो हम आपको अपडेट कर सकें। Thank you very much.